इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं निफ्टी के उन इंपॉर्टेंट लेवल्स की जिनके ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन पे हम सोमवार के दिन निफ्टी में ट्रेड ले सकते हैं। तो, तो हम पहले तो बात कर लेते हैं कि यदि निफ्टी सोमवार के दिन फ्लैट ओपन होती है या फिर गैप डाउन ओपन होती है तो उस कंडीशन में यदि मार्केट इन दोनों कंडीशंस में ओपन होती है, फ्लैट ओपन हो या फिर गैप डाउन ओपन हो, और इन कंडीशंस में ओपन होने के बाद यदि निफ्टी इक्कीस आठ सौ बीस एट ट्वेंटी के लेवल को ब्रेक करती है, twenty one thousand eight twenty के लेवल को ब्रेक करती है, तो हम यहाँ पे एक कॉल बाइंग का ट्रेड ले सकते हैं, जिसका जो हमारा टारगेट निकल के आएगा वो पहला टारगेट होगा इक्कीस आठ सौ पैंसठ का, दूसरा टारगेट होगा इक्कीस नौ सौ का, और तीसरा टारगेट हमारा निकल के आएगा यहाँ पे इक्कीस नौ सौ पचास का। इन तीन टारगेट के लिए हम यहाँ पे एक कॉल बाइंग का ट्रेड ले सकते हैं यदि मार्केट, यदि निफ्टी फ्लैट ओपन हो या फिर गैप डाउन ओपन होने के बाद इक्कीस आठ सौ बीस के लेवल का ब्रेकडाउन दे, ब्रेकआउट देती है तो ये होगी हमारी अपर साइड के लेवल्स की बात कि यदि हमें अपर साइड का ट्रेड लेना है फ्लैट की कंडीशन में या फिर गैप डाउन की कंडीशन में तो हमें कैसे लेना है। अभी हम बात करते हैं यदि मार्केट सोमवार के दिन फ्लैट ओपन ना हो, गैप डाउन ओपन ना हो, बल्कि मार्केट गैप अप ओपन हो जाता है, इस रेंज में यदि मार्केट सोमवार के दिन ओपन हो जाता है तो हमें कैसे ट्रेड लेना है। जो पहली चीज तो मार्केट में ये निकल के आएगी कि यदि मार्केट गैप अप ओपन होता है और गैप अप ओपन होने के बाद दो से तीन घंटे का कंसोलिडेशन करता है, ठीक है, मिनिमम दो से तीन घंटे का कंसोलिडेशन करने के बाद यदि मार्केट ब्रेकआउट देता है तो हम यहाँ पे एक कॉल बैंक का ट्रेड लेंगे, और यदि मार्केट ब्रेकडाउन देता है तो हम यहाँ पे एक पुट बैंक का ट्रेड लेंगे। एक सिंपल सा ट्रेड बनेगा यहाँ पे कंसोलिडेशन के ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन पे। एक तो चीज हो जाएगी ये हमारी गैप अप की कंडीशन में। दूसरी चीज हमारे यहाँ पे क्या होगी, <clears throat> दूसरी कंडीशन हमारी क्या यहाँ पे बन सकती है कि मार्केट यहाँ पे गैप अप ओपन हुआ, गैप अप ओपन होने के बाद मार्केट हमारे लास्ट डे क्लोजिंग पे आता है और लास्ट डे क्लोजिंग पे आके मार्केट यहाँ पे एक सपोर्ट बनाता है और सपोर्ट बनाता है, कोई डब्ल्यू पैटर्न बनाता है या फिर कोई भी पॉजिटिव पैटर्न बनाने के बाद यहाँ पे मार्केट हमें एक ब्रेकआउट देता हुआ दिखता है, तो हम यहाँ पे एक कॉल बैंक का ट्रेड ले सकते हैं। यदि मार्केट गैप अप ओपन होने के बाद लास्ट डे क्लोजिंग पे कोई भी पॉजिटिव पैटर्न का ब्रेकआउट देता है, वहां पे कोई भी सपोर्ट बनाता है, तो हम यहाँ पे एक कॉल बैंक का ट्रेड ले सकते हैं। और यहाँ पे पता है एक और ट्रेड क्या बन सकता है, यहाँ पे हमारा एक पुट बैंक का भी ट्रेड बन सकता है सेम कंडीशन पे कि यदि मार्केट गैप अप ओपन हो, गैप अप ओपन होने के बाद लास्ट डे क्लोजिंग पे आए, जो कि हमारा कुछ दिन पहले सेम ये ट्रेड बना था और ये मैंने लिया था, बहुत अच्छा प्रॉफिट दिया था मार्केट ने। क्या ट्रेड बनेगा, मार्केट गैप अप ओपन हुआ, एक second, market gap up open हुआ, गैप अप ओपन होने के बाद मार्केट लास्ट डे क्लोजिंग पे आया और लास्ट डे क्लोजिंग पे आने के बाद मार्केट ने कंसोलिडेशन किया और कंसोलिडेशन का यदि मार्केट ब्रेकआउट देता है तो अभी तो हम यहाँ पे एक पुट बाइंग का भी ट्रेड ले सकते हैं। तो ये हो गए हमारे गैप अप की तीनों की तीनों कंडीशंस की। यदि मार्केट ने कंसोलिडेशन किया गैप अप ओपन होने के बाद तो हम यहाँ पे कॉल बैंक का भी ट्रेड ले सकते हैं और पुट बैंक का भी ट्रेड ले सकते हैं। यदि मार्केट यहाँ पे अपनी लास्ट डे क्लोजिंग पे आता है, गैप अप ओपन होता है, लास्ट डे क्लोजिंग पे आता है, वहां पे कोई पॉजिटिव पैटर्न बनाता है तो हम यहाँ पे कॉल बैंक का ट्रेड ले सकते हैं। और यदि मार्केट यहाँ पे लास्ट डे क्लोजिंग पे आने के बाद कंसोलिडेशन करता है, कंसोलिडेशन का ब्रेकडाउन देता है, तो हम यहाँ पे एक पुट बैंक का ट्रेड ले सकते हैं। ये हो गई हमारी सारी की सारी गैप अप की कंडीशंस। अभी हम बात करते हैं हमारी डाउन साइड के लेवल्स की कि हमें डाउन साइड के में यदि ट्रेड लेना है तो हमें किस लेवल के ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन का इंतजार करना पड़ेगा। देखो, यदि मार्केट कल किसी भी कंडीशन में ओपन होता है, फ्लैट ओपन हो, गैप अप ओपन हो या फिर गैप डाउन ओपन हो, तीनों ही कंडीशंस में ओपन होने के बाद यदि मार्केट इक्कीस सात सौ के लेवल का ब्रेकडाउन देता है तो हम यहाँ पे एक पुट बाइंग का ट्रेड लेने वाले हैं, जिसका हमारा पहला टारगेट निकल के आएगा इक्कीस छह सौ पचास, दूसरा टारगेट निकल के आएगा इक्कीस पाँच सौ पचास और तीसरा टारगेट निकल के आएगा इक्कीस चार सौ पचास। इन तीन टारगेट के लिए हम यहाँ पे एक, एक पुट बाइंग का ट्रेड ले सकते हैं। देखो यहाँ पे हमारा जो पहला टारगेट है वो छोटा रहने वाला है और जो दूसरा और तीसरा टारगेट है वो हंड्रेड हंड्रेड पॉइंट्स के रहने वाले हैं। और मैं बोल रहा हूँ कि यदि मार्केट है ना इस लेवल को ब्रेक किया ना, 650 के लेवल को ब्रेक किया, तो हमें मार्केट में एक बड़ी सेलिंग भी देखने को मिल सकती है। लेकिन हमारा जो पहला टारगेट हम लेके चलेंगे वो 650 का ही लेके चलने वाले हैं। तो ये हमारे पुट बाइंग के लेवल्स, यदि मार्केट किसी भी कंडीशन में ओपन हो, फ्लैट, गैप अप या फिर गैप डाउन, और ओपन होने के बाद इक्कीस सात सौ के लेवल का ब्रेकडाउन दे, देता है तो हम यहाँ पे एक पुट बाइंग का ट्रेड लेने वाले हैं। तो बस इस वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं कल।